Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों फिर से सभी का स्वागत है tech marine का एक नया वीडियो पे। दोस्तों बोट की तरफ से एक नया स्मार्ट वॉच मार्केट पे आना है, boat lunar connect pro. तो मैंने सोचा इस boat lunar connect pro के साथ Fireboltt Legacy का एक छोटा सा कंपैरिजन किया जाए और जो दो तीन सौ रुपये का प्राइस गैप दिख रहा है उसमें से कौन सा वाला स्मार्ट वॉच लेना आप लोगों के लिए सही चॉइस होगा उसके बारे में थोड़ा बहुत आप लोगों के क्लियर कॉन्सेप्ट दिया जाए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वीडियो पे आगे जाने से पहले एक बात बता दूं, ये जो boat lunar connect pro है ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को फ्लिपकार्ट के माध्यम से लॉन्च होगा। प्राइस रखा गया है तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपया। यहाँ पे अगर आप पहले 300 कस्टमर के अंदर आते हो तो आपको एक फ्री नाइकी का जैकेट मिल जाएगा और अगर आप उसके नेक्स्ट 225 या दो ढाई सौ कस्टमर के आसपास आपका नाम अगर आता है तो आपको कल्ट फिट का फ्री मेंबरशिप प्रोवाइड किया जाएगा। तो फटाफट जाना और जितना जल्दी हो सके अगर आपको फ्री नाइट जैकेट चाहिए तो एकदम जल्दी जल्दी उसको बाय कर लेना। अब चलो चलते हैं इसके स्पेसिफिकेशंस वगैरह को लेके एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करता हूँ इसके डिस्प्ले वगैरह को लेके और उसके साथ साथ इसके डिज़ाइन वगैरह को लेके। ये जो lunar connect pro है ना, एकदम प्रीमियम क्वालिटी डिज़ाइन के साथ आता है। आपको राउंड डायल देखने को मिल जाएगा, साइड में क्राउन देखने को मिल जाएगा, मेटल बॉडी आपको मिलता है, मेटल स्ट्रैप मिल जाएगा। आप आराम से आपके हिसाब से उसको चेंज कर सकते हो। डिस्प्ले वगैरह का मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको 1.39 इंच का एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, 550 निट्स का पीक ब्राइटनेस मिल जाएगा, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन है, वेक जेस्चर्स वगैरह देखने को मिल जाता है। और उसके साथ साथ ये जो क्राउन है ना, ये एक एक्टिव क्राउन आपको देखने को मिलता है, लेकिन इस क्राउन के थ्रू आप आपके मेनू वगैरह को कंट्रोल कर सकते हो। उसके साथ अगर हम बात करते हैं यहाँ पे Fireboltt Legacy का, तो Fireboltt Legacy के अंदर आप लोगों को 1.43 इंच का एमोलेड डिस्प्ले तो देखने को मिल जाता है विथ 466 इंटू 466 पिक्सल्स का रेजोल्यूशन। आपको यहाँ पे मेटल फ्रेम मिल जाएगा, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट मिलता है, 600 निट्स का पीक ब्राइटनेस मिल जाता है, 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा। इवन दोस्तों ये जो स्मार्ट वॉच है Fireboltt Legacy, इसके साथ आपको फ्री स्ट्रैप भी प्रोवाइड किया जाता है, because यहाँ पे आपको मेटल स्ट्रैप भी प्रोवाइड किया जाता है। उसके साथ साथ आपको यहाँ पे जो लेदर स्ट्रैप होते हैं ना, वो भी एक्स्ट्रा प्रोवाइड किया जाता है, तो आप अपने हिसाब से उसको चेंज कर सकते हो। अब यहाँ पे बात है डिस्प्ले के मामले में कौन सा वाला स्मार्ट वॉच आगे रहेगा। ऑब्वियसली दोस्तों Fireboltt Legacy जो है वो आगे रहेगा, because यहाँ पे आपको पीक ब्राइटनेस ज़्यादा मिल रहा है, आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ स्क्रीन देखने को मिल रहा है, बड़ा सा स्क्रीन मिल रहा है, थोड़ा सा जो बड़ा स्क्रीन देखने को मिल रहा है। तो ऑब्वियसली बात करूंगा अगर स्क्रीन डिस्प्ले की तरफ से आप देखोगे तो ऑब्वियसली लेगेसी सबसे पहले रहेगा।
दोनों के दोनों स्मार्ट वॉच ही आप लोगों के लिए ब्लूटूथ कॉलिंग प्रोवाइड करता है। यहाँ पे आपको दोनों ही स्मार्ट वॉच के अंदर 8 से 10 आप कॉन्टैक्ट को सिंक करके रख सकते हो। आपको एक फुल साइज डायल पैड देखने को मिल जाएगा। इवन दोस्तों यहाँ पे आपको माइक एंड स्पीकर मिल जाता है एंड क्वालिटी जो है वो काफ़ी बढ़िया है। फायरबोल्ट लेगेसी का जो क्वालिटी वगैरह अभी तक रिव्यू पे आया है उस पर क्वालिटी आपको काफ़ी सही देखने को मिल रहा है। एंड lunar connect pro जो है वो भी एक प्रीमियम क्वालिटी स्मार्ट वॉच के हिसाब से मार्केट पे आ रहा है, तो उसका भी उम्मीद किया जा रहा है कि क्वालिटी सही होगा। हम बात करते हैं ये lunar connect pro के प्रोसेसर को लेके। हाँ दोस्तों, पहली बार शायद आप सुन रहे हो कि स्मार्ट वॉच के प्रोसेसर को लेके बात हो रहा है। तो ये जो lunar connect pro है इसके अंदर आपको अपोलो 3.5 ब्लू प्लस प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा, जो कंपनी क्लेम कर रहा है एक smooth and high performance processor होने वाला है किसी स्मार्ट वॉच के लिए। फायरबोल्ट लेगेसी के अंदर ऑब्वियसली प्रोसेसर वगैरह है, बट उसके बारे में अभी तक कोई भी इंफॉर्मेशन मार्केट पे ओपन नहीं हुआ है। तो उम्मीद करते हैं ये जो नया प्रोसेसर के साथ lunar connect pro market पे आ रहा है वो आप लोगों को काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा। तो अगर आप प्रोसेसर के मामले में देखते हो तो ऑब्वियस बात है lunar connect pro आपको एकदम टॉप पे रहता है। अब बात करते हैं वॉच फेसेस वगैरह को लेके। ये जो lunar connect pro है इसके अंदर आपको AI watch face studio provide किया है दोस्तों। मतलब यहाँ पे आपको बल्क में काफ़ी सारे, मतलब बहुत सारे आपको वॉच फेसेस प्रोवाइड किया गया है, जहां पे आप अपने मूड के हिसाब से, अपने मन के हिसाब से, अपने आउटफिट के हिसाब से आपका जो वॉच फेसेस है उसको कस्टमाइज कर सकते हो ऐप के अंदर। उस वॉच फेसेस को आप अपने वॉच के अंदर यूज कर सकते हो, जिसको बेसिकली एआई वॉच फेसेस बोला जाता है। इसको थोड़ा बहुत एनहांस्ड नाम दिया दिया गया है कि एआई वॉच फेस स्टूडियो। बट ये जो फायरबोल्ट लेगेसी है उसके अंदर भी आपको ऐसे वॉच फेसेस देखने को मिल जाएगा, बट इतने सारे फैसिलिटीज और फंक्शनलिटी आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ऑब्वियस बात है अगर आप वॉच फेसेस के हिसाब से देखो तब भी ये lunar connect pro जो है नंबर वन पे ही रहता है। अब दोस्तों और एक नया टेक्नोलॉजी का बात करते हैं जो आपको lunar connect pro के अंदर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को sense AI powered by stems being एक अलग अलग सा फीचर्स देखने को मिल जाता है, जहां पे जब भी आप यहाँ पे कोई भी गेम वगैरह देख रहे हो, लाइक क्रिकेट वगैरह आप मैच यहाँ पे लाइव स्कोर देख रहे हो, तो यहाँ पे आपको बैटिंग करते वक्त आपको आर्म का स्पीड, स्टेप्स वगैरह सब कुछ दिखाया जाएगा। क्योंकि बॉलिंग के वक्त आपको हैंड स्पीड, हिट, मिस, ये सारी चीज़ अलग अलग चीज़ जो आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये एक नया टेक्नोलॉजी, एक नया फंक्शनलिटी ऐड किया गया है इसके अंदर जो lunar connect pro है। बट फायरबोल्ट लेगेसी के अंदर आपको कुछ इस तरीके का जो परफॉर्मेंस है, जो फंक्शनलिटी है, ये आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ऑब्वियस यहाँ पे भी lunar connect pro जो है वो नंबर वन पे रहता है। अब बात करते हैं स्पोर्ट्स मोड वगैरह का। तो ये जो lunar connect pro है ना, इसके अंदर आपको 700 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाता है। मतलब बहुत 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 ही ज़्यादा, मेरे को पता नहीं इतने सारे स्पोर्ट्स मोड मतलब एग्जिस्ट भी करते हैं। इतना दिन तक तो सुने हैं कि 100 200 तक शायद सुने हैं, 700 स्पोर्ट्स मोड आपको प्रोवाइड किया जाता है। इवन अगर आप लेगेसी का बात करते हो उसके अंदर आपको 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाए, तो जो मेरे लिए थोड़ा बहुत सेंसिबल बनता है, because ज़्यादा स्पोर्ट्स मोड लोग यूज़ भी नहीं करते। बट फिर भी हाँ, अगर देखते हो नंबर के हिसाब से तो lunar connect pro यहाँ पे भी आगे निकल जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों बैटरी वगैरह का, तो ये जो lunar connect pro है इसके अंदर आपको एसएफ चार्ज देखने को मिल जाता है, मतलब तगड़ा फास्ट चार्जिंग देखने को मिल जाता है, जहाँ पे आप सिर्फ थर्टी मिनट चार्ज करोगे तो आपका डिवाइस जो है फुल चार्ज हो जाएगा। इवन दोस्तों कंपनी क्लेम कर रहे हैं 15 डेज का बैटरी बैकअप आपको प्रोवाइड किया जाएगा, बट वही कॉलिंग के साथ करोगे तो तीन से चार दिन का बैटरी बैकअप शायद यहाँ पे आपको मिल सकता है, थोड़ा बैटरी बड़ा बैटरी प्रोवाइड कर दे। और उसके साथ साथ lunar connect pro के अंदर आपको पावर सेविंग मोड भी प्रोवाइड किया जाता है, जिसके थ्रू अगर आप ऑन करोगे तो काफ़ी सारे जो अनवांटेड एप्लीकेशन है, चीज़ आपके स्मार्ट वॉच के अंदर बैकग्राउंड पर रन हो, शायद उसको शट डाउन करके आपका जो पावर है उसको कुछ हद तक ये सेव कर लेगा। बट अगर आप बात करते हो Fireboltt Legacy का, तो उसके अंदर आपको नॉर्मल चार्जिंग देखने को मिल जाता है, जहां पे एक स्मार्ट वॉच को चार्ज होने में करीब एक से डेढ़ घंटा तक का टाइम ऑन एन एवरेज लग जाता है, वही टाइम लगेगा। एंड सात दिन का बैटरी बैकअप आपको प्रोवाइड किया जाता है। तो यहाँ पे भी अगर आप देखते हो तो lunar connect pro जो है वो टॉप पे रहता है। और एक चीज दोस्तों lunar connect pro के अंदर दिया गया जो है एम्बिएंट लाइट सेंसर, ये अलग से प्रोवाइड किया जो Fireboltt Legacy के अंदर देखने को नहीं मिलेगा आप लोगों को। अब हम अगर बात करते हैं इसके वाटर रेजिस्टेंट टेक्नोलॉजी वगैरह को लेके, तो यहाँ पे दोनों ही स्मार्ट वॉच के अंदर I P sixty eight देखने को मिल जाता है। बट यहाँ पे एक छोटा सा क्लॉज है, क्योंकि जो बो, बोट का lunar connect pro है उस पर I P sixty eight होगा कि नहीं ये हंड्रेड परसेंट कंफर्म्ड अभी तक नहीं हुआ है। बट हाँ, Fireboltt Legacy के अंदर आपको I P sixty eight देखने को मिलता है, तो थोड़ा बहुत जो है पानी के नीचे आप एक डेढ़ मिनट दो मिनट के लिए रख सकते हो, उससे कुछ दिक्कत नहीं होने वाला है, बट ना रखो तो ही अच्छा है। अब दोस्तों अगर हम बात करते हैं कुछ अलग अलग फीचर्स वगैरह का, तो यहाँ पे दोनों ही स्मार्ट वॉच के अंदर आपको weather update, music control, camera control, sanitary reminder, water reminder, find my phone, ये जितने भी अलग अलग फीचर्स हो सकते हैं, स्मार्ट नोटिफिकेशंस वगैरह, ए आई वॉइस कंट्रोल वगैरह, सब कुछ देखने को मिल जाएगा। एंड एट the end अगर हम बात करते हैं इसके ट्रैकिंग सिस्टम वगैरह को लेके, हेल्थ मॉनिटरिंग सिस्टम वगैरह को लेके, तो दोनों ही स्मार्ट वॉच आपको heart rate monitoring, sleep monitoring, stress monitoring, breath monitoring, सारे के सारे ऑप्शंस जो है वो प्रोवाइड करता है। एंड उस हिसाब से देखो तो एक्यूरेसी का अगर हम बात करें तो इमरजेंसी सिचुएशन को छोड़ के आप इस पर रिलाई कर सकते हो, बट इमरजेंसी सिचुएशन पे अगर आपको चेक करना है तो ज़रूर दोस्तों कुछ मेडिकल डिवाइस को कनेक्ट करके उसी से उसका रीडिंग लेना और उसके बाद जाकर आप उस पर रिलाई करना तो आप लोगों के लिए सही होगा।
तो ये सारे फीचर्स आपको दोनों ही स्मार्ट वॉच के अंदर देखने को मिल जाता है। अब कंक्लूजन की तरफ आते हैं। At the end of this video कौन सा वाला स्मार्ट वॉच आप लोगों के लिए लेना सही है? दोस्तों अगर मेरा ओपिनियन पूछोगे तो ऑब्वियसली I will suggest कि आप lunar pro, lunar connect pro जो है बोट का वो वाला ले लो, because उसका प्राइस कम है, करीब तीन सौ रुपये का गैप देखने को मिलता है। काफ़ी सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएगा। बहुत लोग बोल सकते हो कि स्क्रीन छोटा है। देखो दोस्तों स्क्रीन ज़्यादा छोटा नहीं है, 1.39 है, लेगेसी 1.43 है, तो आपको फ़र्क समझ में भी नहीं आएगा, कुछ दिक्कत आपको देखने को नहीं होगा। बाकी जितने भी फीचर्स वगैरह है, अच्छा प्रोसेसर प्रोवाइड किया जा रहा है, तो उम्मीद करती कि वो आपको अच्छा and value for money provide करेगा परफॉर्मेंस के हिसाब से। तो अगर आपको लेना है तो wait till twenty ninth of March and then you can buy this boat lunar connect pro. तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों लोगों के साथ शेयर कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अच्छे से रहना, ठीक से रहना।